मैं तो मेरी पार्टी के सिद्धांतों के आधार पर काम करने के अलावा और कुछ नहीं करता। कठोर परिश्रम मेरा स्वभाव है और जो लक्ष्य तय होते हैं पार्टी तय करती है, मेरे नेता तय करते हैं, वो लक्ष्य को सिद्ध करने के लिए मैं बड़ी शिद्दत से प्रयास करता हूँ। सफलता विफलता हमेशा ईश्वर के हाथ में होती है, इससे ना निराश होना चाहिए ना खुश होना चाहिए।
आपने अभी जिन पार्टी के कार्यकर्ताओं का जिक्र किया, हमने अक्सर उनके मुंह से ये कहते हुए सुना है कि Amit Shah जी हैं तो कोई टेंशन नहीं है, सब संभव है।
देखिए, आप ये आप जैसे लोगों ने गढ़े हुए जुमले होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरी पार्टी सैकड़ों पराजयों को हजम कर कर यहाँ तक पहुंची है। ये बात सही है कि सैकड़ों पराजय के कारण पराजय सहन करने की हमें आदत पड़ी हुई है और अब मोदी जी के नेतृत्व में विजय की आदत भी, लगातार विजय की आदत भी हमें पड़ रही है।
तो अभी जिस तरीके से गृह मंत्री जी आपका जीत का रथ चल रहा है और ये कहा जा रहा है कि सब संभव है, अब देखते हैं हम जो एक बहुमत की सरकार है उस पर भी संकट आ गया है। हम हिमाचल की बात कर रहे हैं, वो भी कोई रणनीति का हिस्सा है?
नहीं, इसमें कोई रणनीति नहीं है। वो पूरी कांग्रेस में बिखराव है, पूरे इंडिया गठबंधन में बिखराव है। वो अपने कुनबे को भी ठीक नहीं रख सकते। मैं नहीं मानता इसमें विरोधियों की कोई बड़ी कला कारीगरी है। वो अपने कुनबे को ठीक नहीं रख सकते, इसकी का, इसी के कारण टूटता जा रहा है।
नहीं, लेकिन जो हिमाचल के मुख्यमंत्री हैं उनका ये आरोप है कि उनके विधायकों को हरियाणा पुलिस और सीआरपीएफ ने एस्कॉर्ट करके किडनैप कर लिया।
ऐसा है, मतदान विधानसभा के अंदर हुआ है, असेंबली चल रही है, कोई कैसे किडनैप कर पाएगा? क्या बचकाना बात कर रहे हैं? आज के जमाने में किडनैपिंग संभव है क्या असेंबली के अंदर से? वोटिंग कैमरे के सामने हुए, चुनाव आयोग के कैमरे लगे हुए हैं, उनका भी पर्यवेक्षक है, उनके प्रत्याशी है। भैया वोट कहाँ गए तेरे, इसकी तू बात नहीं करता, अब विधायक की बात करता है। मेरी समझ में नहीं आ रहा है किस तरह से लोग राजनीति कर रहे हैं। आपके वोट चले गए, आपके विधायक चले गए और आपको मालूम भी नहीं है।